हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गर्भावस्था के दौरान आपको एक महीने से लगा करके नौ महीने तक कौन-कौन सी दवाइयाँ दी जाती है, कौन-कौन सी मेडिसिन से ज़रूरी रहती है, इस चीज़ का आपको भी नॉलेज होना चाहिए। इसी के बारे में वीडियो में विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मैडम कौन-कौन सी मेडिसिन गर्भावस्था के दौरान ज़रूरी रहती है, ऐसा तो नहीं है कि हमारी कोई मेडिसिन छूट गई है, हमारे डॉक्टर भूल गए हैं तो हमारे बच्चे की ग्रोथ पे कोई इफेक्ट पड़े। तो देखिए, अगर आप कोई भी अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट करते हैं, अच्छे डॉक्टर से ट्रीटमेंट ले रहे हैं, तो डॉक्टर कभी भी ये चीज़ नहीं भूलेंगे कि कोई भी मेडिसिन देने में गड़बड़ हो या बाय मिस्टेक वो भूल जाए या कुछ ऐसा हो जाए, ऐसा कभी भी नहीं होता है। हम बात करते हैं कि गर्भावस्था के दौरान या गर्भावस्था से पहले आपको कौन-कौन सी दवाइयाँ दी जाती है जो कि प्रेगनेंसी के दौरान वेरी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो जब महिला प्रेग्नेंट नहीं होती है, प्रेगनेंसी की प्लानिंग कर रहे हैं, तभी से हम फोलिक एसिड की टैबलेट स्टार्ट करवाते हैं, यानी कि कंसीव करने के लिए ट्राई कर रहे हैं उससे थ्री मंथ पहले ही फोलिक एसिड की टैबलेट स्टार्ट कर दी जाती है। ये फोलविट के नाम से मार्केट में अवेलेबल रहती है। एक टैबलेट रोज़ सुबह खाने के बाद में लेनी रहती है। जब महिला को कंसीव हो जाता है और वो डॉक्टर के पास जाती है, यानी कि वो डॉक्टर के पास कब जाएगी, जब उसका पीरियड मिस हो जाएगा, प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ जाएगा, यानी कि दूसरे महीने में हम डॉक्टर के पास में पहुंचते हैं। तो डॉक्टर आपका प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेंगे, हीमोग्लोबिन वगैरह नॉर्मल जो भी हमारे टेस्ट रहते हैं एनसी प्रोफाइल की वो करवा के देख लेंगे। उसमें टीएसएच भी होता है, एचआईवी एड्स, हेपेटाइटिस बी, सारे ब्लड ग्रुप, आरबीएस, सारे ब्लड टेस्ट उसमें किए जाते हैं। तो डॉक्टर आपको आ, फिर प्लेन फोलिक एसिड हटा के आयरन के साथ में, आयरन की टैबलेट के साथ में कॉम्बिनेशन में फोलिक एसिड आता है, जैसे कि रूबी रेट में। इस तरह की बहुत सारी मेडिसिन आती है, जैसे फेरिकाइंड हो गई, ओरोफर एक्सिटी हो गई, इस तरह की आयरन के बहुत सारे टैबलेट्स आते हैं जिसमें कॉम्बिनेशन में फोलिक एसिड मिलता रहता है। तो एक तो वो टैबलेट देते हैं और आयरन के टैबलेट को हम सुबह खाने के बाद में देते हैं, क्योंकि उसको अगर हम नाइट में देते हैं तो एब्जॉर्बेशन अच्छे से नहीं हो पाता है और कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम पेशेंट को जाती है। इसके बाद में दूसरे नंबर पर आता है कैल्शियम की टैबलेट। कैल्शियम की टैबलेट भी प्रेगनेंसी के जैसे ही आप डॉक्टर के पास में फर्स्ट विजिट करेंगे तब से ही आपको ऐड कर दिया जाएगा। ये भी पूरे नौ महीने तक लेने को रहती है। कैल्शियम की टैबलेट इसीलिए दी जाती है कि हमारे बच्चे की ग्रोथ अच्छी हो, विटामिन डी की कमी ना हो, महिला को भी ना हो, बच्चे को भी ना हो, बच्चे का भी जो स्केलेटल सिस्टम रहता है, जो हड्डियों का ग्रोथ रहता है वो बढ़िया से हो, बच्चे में कोई कमी ना रहे। इसी के लिए कैल्शियम की टैबलेट दी जाती है पूरे नौ महीने तक। तो इसको हम देते हैं रात में खाने के बाद में। कैल्शियम की टैबलेट लेने के बाद में आप दूध पी सकते हैं।
अब इसके बाद में तीसरी टैबलेट आती है डॉक्सीनेट। डॉक्सीनेट टैबलेट हम काय के लिए देते हैं कि जब भी आपकी अर्ली प्रेगनेंसी रहती है, यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में शुरू के तीन महीने में महिला को बहुत ज़्यादा नोजिया वॉमिटिंग की फीलिंग आती है या ब्रश करते टाइम उल्टी जैसा मन होता है पर होती नहीं है, तो यही प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्सीनेट टैबलेट दी जाती है। कई बार ये जो प्रॉब्लम है नोजिया वॉमिटिंग की डॉक्सीनेट टैबलेट से कंट्रोल नहीं होती है, तो फिर इसको चेंज करके डॉक्टर आपको दूसरी टैबलेट दे सकते हैं, जैसे वोमिकाइंड एमडी हो गई, ओंडेस्ट्रोन लेवल में आ गई, या फिर आपको डोमपेरिडोन हो गई, पेंटाप्रोजोल के कैटेगरी में आ गई। इस तरह की और दूसरी मेडिसिन आपको दे सकते हैं। For first of all Doxinate tablet दी जाती है। अगर डॉक्सीनेट से कंट्रोल नहीं होता है तो फिर आपके डॉक्टर दूसरी कैटेगरी की टैबलेट आपको देंगे नोजिया वॉमिटिंग की फीलिंग को कंट्रोल करने के लिए। इस टैबलेट को सुबह खाने से पहले दी जाती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो दो टाइम भी दे सकते हैं, सुबह और शाम दोनों टाइम खाने से पहले। इसके बाद में चौथी टैबलेट आती है आपकी डुफास्टोन, यानी कि प्रोजेस्टोन रिलेटेड टैबलेट कैप्सूल, जैसे होल्ड एसआर हो गया, मेंटेन या फिर आपका डुफास्टोन हो गया। ये टैबलेट इसीलिए देते हैं कि अगर कोई भी महिला को गर्भपात के लक्षण दिख रहे हैं या ऐसा लगता है कि बच्चे की ग्रोथ रुकने वाली है, ब्लीडिंग चालू होने वाली है, या आपको बीच में जाकर के दो ढाई महीने पे ब्लीडिंग चालू हो गई है, या ब्लीडिंग नहीं हुई तो बहुत ज़्यादा पेट में दर्द हो रहा है, कमर में दर्द हो रहा है, ऐसा लगता है कि मेरे पीरियड शुरू हो सकते हैं, तो एबॉर्शन से बचने के लिए, प्रोटेक्शन के लिए डुफास्टोन टैबलेट दी जाती है। ये हर एक पेशेंट के लिए ज़रूरी नहीं है, पर जिन पेशेंट को ऐसा लगता है कि इनका एबॉर्शन हो सकता है तो एबॉर्शन से बचने के लिए डुफास्टोन टैबलेट रिकमेंड की जाती है। अब हम बात करें कि डुफास्टोन टैबलेट को आपको कब तक दे सकते हैं, तो ये डुफास्टोन टैबलेट भी पूरे नाइन मंथ की स्टार्टिंग तक चलाते हैं, क्योंकि जैसे जैसे प्रेगनेंसी की ग्रोथ बढ़ती है, यानी कि हमारे जैसे पाँचवा महीना, छठा महीना, आठवां महीना, तो यूट्रस का साइज भी बढ़ता है और उसमें पेन बहुत ज़्यादा होने लगता है। और आखिरी के महीनों में बच्चेदानी का मुंह यानी कि प्री टर्म डिलीवरी होने का ज़्यादा चांसेस रहता है, तो इसको जिन पेशेंट को ज़रूरत रहती है पूरे नौ महीने तक भी देते हैं। कई बार टैबलेट से कंट्रोल नहीं हो पाता है तो इंजेक्शन भी लगवाने पड़ते हैं जो कि मेंटेन के नाम से आते हैं, और ये इंजेक्शन आईएम यानी कि बटक पे लगाया जाता है आपको। इसके बाद में हम बात करें कि गर्भावस्था के दौरान और क्या ज़रूरी रहता है, तो जब आपका प्रेगनेंसी का फिफ्थ मंथ चालू हो जाता है, यानी कि सेकंड ट्राइमेस्टर स्टार्ट हो जाता है, तब आपको प्रोटीन पाउडर भी दे, देते हैं डॉक्टर, अगर नीड है तो, अगर नीड नहीं है तो बिल्कुल भी नहीं देंगे। हो सकता है कि आपको सातवें आठवें महीने में प्रेफर करें। इसके बाद में कई बार जैसे हमारे एमनियोटिक फ्लूइड कम होने लगता है तो उस कंडीशन में जैसे जैसे जो एल आर्जिनिन के पाउच आते हैं पानी में घोल करके पीने के लिए, वो दे सकते हैं, पर ये आपकी कंडीशन पे डिपेंड करता है। कई बार जैसे क्यूटेन एलसी टैबलेट देनी पड़ती है, जो हमारा बच्चा कमज़ोर रहता है, बच्चे का वज़न कम रहता है, उस कंडीशन में आपको प्रोटीन पाउडर, क्यूटेन एलसी टैबलेट रिकमेंड की जाती है और ये डॉक्टर के द्वारा ही आपको प्रिस्क्राइब की जाती है। तो ये इतनी जो मेडिसिन रहती है बिल्कुल कंपलसरी रहती है, हर पेशेंट को देते हैं, पर इसमें कुछ टैबलेट सिलेक्टेड टाइम पे दी जाती है, ऐसा नहीं कि हर किसी को हम दे दें। जैसे हम हर किसी को जो मेडिसिन हमारी चलती है नॉर्मली, आयरन फोलिक एसिड हो गई, कैल्शियम हो गया, डॉक्सीनेट टैबलेट हो गई, ये तीन चीज़ें तो हमारी परमानेंट चलती है। अगर पेशेंट को एसिडिटी वगैरह हो रही तो उसके लिए अलग से पेंटाप्राजोल या फिर डोमपेरिडोन ऐड कर दिया जाता है। इसके बाद में अगर आपको बच्चा कमज़ोर है या आपको काफ़ी ज़्यादा वीकनेस लग रही है तो प्रोटीन पाउडर, साथ में आपको कई बार हीमोग्लोबिन की कमी रहती है तो आयरन सुक्रोज के इंजेक्शन भी लगवाने पड़ते हैं, पर वो आपकी कंडीशन पर डिपेंड करता है। अगर पानी की कमी हो रही है यानी कि एमनियोटिक फ्लूइड कम हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि ये अपना आप नहीं बढ़ेगा तो सेचेस दिए जाते हैं लार्जिनिन के। और इसके बाद में अगर बच्चे का ग्रोथ कम हो रही है या वेट तेज़ी से नहीं गेन हो रहा आठवें महीने में, तो फिर आपको प्रोटीन पाउडर प्लस क्यूटेन एलसी इस तरह की बहुत सारी टैबलेट्स दी जाती है। साथ ही में प्रोजेस्ट्रॉन के सप्लीमेंट आपको कंटिन्यू देते हैं। आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको संपूर्ण जानकारी दे पाई हूँ कि गर्भावस्था के दौरान नॉर्मली हम कौन-कौन सी टैबलेट चलाते हैं। धन्यवाद।